चलिए अभी देख लेंगे वीडियो कौन सा था। बाकी क्लासेस आपके और नोट्स भी अपडेट हो गए हैं, आप चेक कर सकते हैं। अब रेगुलर जितने भी क्लासेस है और अपलोडेड हो जाएगा। हमारा टॉपिक है सर शेयर forfeiture. पहले हम कॉन्सेप्ट समझेंगे कि सर शेयर forfeiture है क्या। ऑल्दो ट्वेल्थ क्लास में आप सभी बच्चों ने करा होगा। तो forfeiture का मतलब होता है, अगर मैं सिंपल वर्ड में बताऊं तो शेयर होल्डर का जितना भी पैसा है वो रख लेना, पैसा रख लेना, सिंपल सी बात है, पैसा रख लेना। रख लेने से मतलब क्या है, मान लो एक शेयर होल्डर है और हमारा एक दस रुपए का कॉल है और दस रुपए को मैंने कुछ इस तरीके से डिवाइड किया, सपोज करो दो रुपए, चार रुपए और मैंने यहाँ पे चार रुपए, इस तरीके से मैंने डिवाइड किया हुआ है। अब कंपनी ने तो बोला भैया आप ये भी दे दो और ये भी दे दो और ये भी दे दो, लेकिन शेयर होल्डर ने क्या करा, जो शेयर होल्डर है उसने ये दो रुपए तो पेमेंट कर दी, ये चार रुपए भी पेमेंट कर दिया, और जब यहाँ पे उससे पैसे मांगने आए तो उसने अपने आप को सरेंडर कर दिया, बोला मेरे पास तो पैसे है ही नहीं। और जब यहाँ पे उसके पास पैसे नहीं है तो अब कंपनी उसको रिमाइंड भी करवा रही है, लेकिन इस शेयर होल्डर की हालात ऐसे नहीं है कि वो ये पेमेंट दे दे। तो फाइनली कंपनी क्या कहेगी शेयर होल्डर से कि भैया जो तुमने पैसे दिए हैं अब हम उसको अपने पास रख रहे हैं और जो शेयर्स हमने आपको दिए थे वो शेयर हम आपसे वापसी ले रहे हैं। मेरे वर्ड को सुनना ध्यान से, जो पैसे आपने दिए थे वो पैसे हम अपने पास रख रहे हैं और जो शेयर आपको दिए थे वो वापसी लेके चल रहे हैं। तो सर अगर इसके सामने बेसिक एंट्री की बात करें तो बेसिक एंट्री करा क्या होगा सर आपने? पहला आपने किया होगा शेयर एप्लीकेशन, बैंक से स्टार्ट किया होगा आपने इसकी एंट्री, आपने क्या करा होगा बैंक और टू शेयर एप्लीकेशन, मैं रफली कर रहा हूं थोड़ा सा फिर मैं आऊंगा। उसके बाद आपने दूसरी एंट्री क्या करा होगा, शेयर एप्लीकेशन टू इक्विटी। तो आप ध्यान से सोचो कि आपने यहां share capital दिया है, क्योंकि अगर आप share capital को क्रेडिट कर रहे हो तो इसका मतलब आपने उसको share capital दिया है। तो मैंने क्या बोला, जो आपको share capital दिए हैं मैं वो भी वापसी ले लूंगा क्योंकि आप डिफॉल्ट कर रहे हो। तीसरी एंट्री क्या करोगे आप, शेयर अलॉटमेंट और टू इक्विटी share capital. इसका भी मतलब क्या है सर कि मैंने आपको कैपिटल दे दिया है। मैं रुपए के टर्म्स में भी लिख देता हूं, चलो दो रुपए, दो रुपए और चार रुपए और चार रुपए। आप बैंक में पैसा मुझे दे दोगे, बैंक और टू शेयर अलॉटमेंट चार रुपए दे दिया आपने। इसके बाद शेयर फाइनल कॉल मांगा और टू इक्विटी share capital करा, फिर से चार रुपए चार रुपए अब मैंने फिर दिए आपको। लेकिन आपने पेमेंट दिया नहीं तो बैंक में पैसा आएगा नहीं, तो क्या करोगे, कॉल्स इन एरियर और टू शेयर फाइनल कॉल, यानी आपका चार रुपए चार रुपए बेसिक एंट्री ये हुई होंगी। मैंने वर्ड क्या कहा, जितने पैसे आपने दिए वो सारे मैं ले लूंगा। तो इसने पैसे कितने दिए हैं, सिर्फ यही तो दिया है इसने। इसके बाद तो ये क्या हुआ, फेल ही हो गया ना इसके बाद तो। तो ये वाले पैसे तो हम इसके, क्या मैं बोलूं कि मैं तुम्हारे ये वाले चार रुपए forfeiture करूंगा, तो पॉसिबल ही नहीं, क्योंकि तुमने दिए ही नहीं, तो मैं रख कैसे सकता हूं अपने पास। तो मैं सिर्फ ये वाले पार्ट रखूंगा। दूसरा, मैंने जो जो तुम्हें दिया वो सारी वापसी कर दूंगा। तो अगर मैं आपको share capital देते टाइम पे क्रेडिट कर रहा हूं, share capital क्रेडिट कर रहा हूं, share capital क्रेडिट कर रहा हूं, तो वापसी करने के लिए एंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। डेबिट करते ही वो कैंसिल हो जाएगा आपके पास से ऑटोमेटिकली। तो अब मुझे इसके पैसे अगर लेना हो तो मुझे सारे share capital डेबिट करना होगा। तो इसका मतलब एंट्री बनेगा equity share capital account debit. कितनी बार कैपिटल दिया है वो काउंट करना पड़ेगा सर। दो रुपए यहां दिए तो मैं चार रुपए यहां दिए और चार रुपए, तो टोटल दस दे दिए। और टू जितने पैसे आपको लिए थे, हर बार जितनी बार भी मैंने पैसे लिए हर बार मैंने बैंक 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 डेबिट किया हुआ है। अब मैं ये वापसी अपने पास forfeiture कर लूंगा तो इसकी जगह आ जाएगा अब शेयर forfeiture, कितने रुपए, छह रुपए। और जहां आप फेल हो गए, मैंने अननेसेसरी का ये माना था कि कॉल्स इन एरियर आप दे दोगे आज नहीं तो कल, मैं मान के चल रहा हूं, तो कहीं ना कहीं मैं अपना क्या क्रिएट करके बैठ गया हूं यहाँ पे, एसेट्स। जो ये एसेट्स क्या मेरा हमें क्या मटेरियलाइज होगा, ये एसेट्स का पैसा मिलेगा मुझे फ्यूचर में? नहीं मिलेगा। तो ये एसेट्स गलत है तो इसको मैं कर दूंगा यहाँ कॉल्स, तो ये एसेट्स भी कैंसिल हो गया। तो जो ये एंट्री मैंने किया है, जो बेसिक फंडामेंटल है, इससे बोला जाता है forfeiture की एंट्री करना, ठीक है ना। तो forfeiture का मतलब क्या है, बहुत सिंपल सा मीनिंग है सर, पैसे जितने दिए हैं वो कंपनी वापस रख लेगी, और जो कंपनी पैसे को वापस रखती है उसे क्रेडिट में दिखाती है। ये वाली एंट्री प्रूव करता है कि उसने पैसा रख लिया है, ठीक है ना। ये वाली एंट्री प्रूफ करता है कि जो मैंने आपको दिया था share capital वो वापस ले लिया है मैंने आपसे share capital. और ये वाली एंट्री क्रिएट करता है कि आपने जिसको एसेट्स माना हुआ था उस एसेट्स को मैंने अब कैंसिल कर दिया है। तो ये तीन पॉइंट की वजह से आपको शेयर इशू आ रहा है, एक मिनट, यहाँ तो क्लियर है ये। बताइए क्या दिक्कत आ रही है आपको, बताइए, वॉइस में दिक्कत है या वीडियो में दिक्कत है?
फिर ठीक है, फिर थोड़ा लैग हुआ। अब वॉइस में बताइए, अगर वॉइस में प्रॉब्लम है तो मैं उस पर काम करूँ और वीडियो में प्रॉब्लम है तो उस पर काम करूँ। वीडियो पॉज अब ओके है। forfeiture की दोबारा एंट्री बता दें, इसका कुछ ना कुछ जल्दी सॉल्यूशन करना पड़ेगा मुझे। देखिए forfeiture के अंदर मैंने क्या बताया, मैं दोबारा बता देता हूँ। जब मैंने शेयर इशू करा तो bank to share application, share application to share capital, यानी आपको यहाँ share capital मिला, फिर share allotment to share capital, फिर बैंक टू एप्लीकेशन, ये एंट्री चलती गई। मैंने कहा जितनी बार भी आपको कैपिटल दिया वापसी कर लेंगे। तो आप कैपिटल कैपिटल को काउंट करिए तो दस रुपए के टोटल कैपिटल हो जाएंगे। एक ये हो गया, ये हो गया आपका, और ये हो गया, और बस कितने हो गए, चार चार आठ और दो दस। तो मैंने share capital को क्या कर दिया यहाँ पे, डेबिट कर दिया। दूसरा हमारा शेयर forfeiture, जितने पैसे हमने उसके रख लिए वो यहाँ आ गया। और कॉल्स में कितने पैसे चले गए एरियर के अंदर, चार रुपए। यहाँ तक पॉइंट समझ में आया तो एक मैं बेसिक सा क्वेश्चन दूंगा, आप मुझे बताना, क्योंकि पहले मैं बेसिक्स बेसिक्स स्टार्ट कर दूं। मान लो कि मेरे दस रुपए हैं, ठीक है, शेयर्स, और मैंने कहा यहाँ पे तीन रुपए एंड दो रुपए और पांच रुपए। सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। एक राम है, राम के पास दो सौ शेयर है, ठीक है, और वो ये भी पेमेंट कर रहे हैं, ये भी पेमेंट कर रहे हैं, और यहाँ क्या हो गए, फेल हो गए। तो सबसे पहले राम के पास नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दो सौ। तो मुझे बताओ कि जो मैं शेयर forfeiture में अमाउंट रखूंगा वो अमाउंट कितना होगा। एंट्री में तो पता ही है क्रेडिट होना है, पहले आप ये बताओ जो शेयर forfeiture के अंदर अमाउंट रखूंगा वो कितना होगा। टोटल मल्टीप्लाई करके बताना अमाउंट अमाउंट सबसे। यानी आप कह रहे हो सर कितना होगा, एक हजार। कैसे होगा सर, आपके पांच रुपए, ये वाले पांच रुपए आप उसके forfeiture करोगे, यानी आप कहना चाहते हो थ्री प्लस टू forfeiture हो गए, और इसके बाद आप मल्टीप्लाई दो सौ शेयर है तो उससे मल्टीप्लाई करोगे, तो इसका मतलब आप उसके एक हजार रुपए रख लोगे। क्योंकि मैंने इससे ये भी मांगा और ये भी मांगा और ये भी मांगा, जितनी बार भी मांगते हैं तो हर बार पहले हम share capital देते हैं। तो share capital यहाँ कॉल्ड अप कितना है, कॉल्ड अप का मतलब बताया था कि जितना कंपनी मांग लेता है that is उसे क्या बोलते हैं हम, तो कॉल्ड अप कितना है यहाँ पे दस। तो अब यहाँ पे अगर मैं share capital इसकी कैंसिल करने की बात करूं तो कितना कैंसिल करूंगा, दस इंटू में दो सौ, यानी इसका share capital कैंसिल किया जाएगा दो हजार। अब जो पैसा नहीं दिया उसको एसेट्स माना होगा, that is calls in arrear. तो कॉल्स इन एरियर पे कितना आ जाएगा हमारा, अगेन हजार रुपए। एंट्री क्या निकल के आएगा सर, बहुत सिंपल सा एंट्री आएगा sir, equity share capital account debit, और टू में क्या आ जाएगा क्रेडिट, क्योंकि शेयर forfeiture अगर मैं आपसे पैसे ले रहा हूं तो मेरे लिए इनकम है, इनकम है तो डेफिनेटली क्रेडिट बन जाता है हमारे लिए। टू शेयर forfeiture और to calls in arrear, calls in arrear.
तो सबसे पहले इसमें कितना आ जाएगा सर, इसमें 10 इंटू में 200 दैट इज आपका आ गया 2000। इसमें कितना आएगा सर, 5 इंटू में 200 दैट इज आ गया 1000। और इसमें कितने आ जाएँगे सर, 1000। इसके नरेशन की बात करूँ तो नरेशन लिखा जाएगा बीइंग, जैसे राम का शेयर है तो राम का जो शेयर है फॉरफिटेड, हमने उसके शेयर को क्या कर लिया, फॉरफीचर। बड़ा सिंपल सा फंडा है। पहले बताओ ये बेसिक पॉइंट क्लियर है तभी मैं किस चीज में ऐड कर पाऊँगा। क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत कि कैसे फॉरफीचर की एंट्री हमारी बन रही है? हर एक बच्चे, जितने बच्चे लाइव हैं बता दे फटाफट से कि आपको बेसिक एंट्री क्लियर है तो फिर हम आगे बढ़ जाएँ। जितने भी बच्चे हैं बेसिक एंट्री हर स्टूडेंट को क्लियर होना चाहिए ताकि मैं फॉरफीचर को थोड़ा सा एडवांस धीरे धीरे करके आगे ले जाऊँ। क्लियर है हर किसी को? चलिए सर, ऑल क्लियर, ओके। एक क्वेश्चन और रखते हैं आपके सामने, एक एग्जाम्पल और है, क्योंकि छोटे छोटे एग्जाम्पल से ही आपको समझ में आएगा। मान लेते हैं कि मेरा 10 रुपए का शेयर है और यहाँ पे हमारा है 2 रुपए और हमारा यहाँ पे आ, 3 रुपए और यहाँ पे 5 रुपए, ठीक है ना। पॉइंट नंबर 1, राम जो है वो ये देते हैं और ये कंटिन्यू फेल हो गए, ठीक है ना। या मैं कंटिन्यू क्यों बताऊंगा, मैं आगे लिख देता हूं कि यहाँ पे वो फेल हो गए, ठीक है। इनके पास जो शेयर है मान लेते हैं कि 200 शेयर। दूसरे नंबर पे मिस्टर मोहन है जो कि ये भी दिया और ये भी दिया और यहाँ पे फेल हो गए, इनके पास है हमारा 300, ठीक है ना। अब दो व्यक्ति फेलियर हो गए तो ऐसे सिचुएशन में हमें दोनों व्यक्ति का अलग-अलग फॉरफीचर करना चाहिए। पहले रूल समझ लो। कच-, काफी सारे बच्चे क्या करते हैं, कंबाइन करने की कोशिश करते हैं और वहां पे मिस्टेक्स के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो दोनों को क्या करना चाहिए आपको, अलग-अलग। तो पहला मैं किसके लिए कर लूंगा, राम के लिए। दूसरा मैं अलग से कर लूंगा किसके लिए, मोहन के लिए। अगर मैं राम की बात करूं तो एंट्री तो यही होना है, equity share capital to share forfeiture और टू कॉल्स इन एरियर। अब फटाफट से मुझे अमाउंट बता दीजिए। सबसे पहले में क्या अमाउंट आएगा बताओ, 1000 आएगा। कैसे आएगा सर 1000? सर 200 इंटू में 10, 1000 कैसे आएगा? हम्म, हाँ, पीछे आपके सामने अभी करा है, किसको काउंट किया देखो, आपके सामने एंट्री है ना, देखो इक्विटी शेयर में कितना लिखा।
ये एंट्री देखिए, आप कंफ्यूज हो रहे हो। वो जब बात कर रहे हो ना वो शेयर forfeiture के अंदर आएगा, मैं बात कर रहा हूँ भैया इक्विटी share capital में कितना आएगा बताइए सर। कैपिटल बच्चों ने बता दिया 2000, 1600, 4000, अलग अलग एंट्री बता दिया। सर share capital में कैसे होगा? share capital हमेशा कॉल्ड अप से होगा, तो मैंने ये बताया आपको। शेयर forfeiture में कितना होगा, मैं किसके लिए कर रहा हूं, राम के लिए, तो राम ने सिर्फ इतने ही दिए हैं, तो इनका forfeiture कितना होगा? इनका forfeiture आएगा sir that is two into में 200, तो कितने आ गए 400। अब यहां पे क्या आएगा एरियर में, तो ये भी नहीं दिया, तो इसका मतलब भाई साहब ये भी नहीं दिया होगा, कंटिन्यू फेल होगा, तो इसका मतलब ये फेलियर कितने में हो गया, 200 शेयर थे और कंटिन्यू काउंट करो तो 5 और 3 8, तो जिसने ये जवाब दिया था बिल्कुल सही दिया था। क्लियर है? अब दूसरे का बताओ क्या होगा। Equity share capital account debit, entry तो मैं कर रहा हूं, पहले आप अमाउंट बताओ। एंट्री बच्चे कहते हैं सर एंट्री तो हमें आता है, चलिए एंट्री तो हमें आता है लेकिन अमाउंट मेन है ना। पहले में क्या आएगा, कितने शेयर होल्डर फेलियर हैं, 300। अब इसके पास एंट्री करेंगे दैट इज कितना आएगा हमारा 300, और पहले कॉल्ड अप पूरा है ये तो 10 से ही जाएगा, दैट इज। अब शेयर forfeiture में कितना होगा, क्योंकि दो चीजें पेमेंट करी है उसने, तो 300 इंटू में 5, यानी अगले बार में क्या आएगा 300 इंटू में अगेन 5। किसी को इन दोनों एंट्री में डाउट है तो बताइए, नहीं तो फिर आगे बढ़ जाया जाए। क्लियर हो रहा है? 2000, 1000, 1000, 2400, 1500। 2400 सत्यम आपका गलत है, पता नहीं 2400 कैसे निकाला आपने। 1500 ठीक है। बुक का कवर पेज दिखा देंगे, अभी आप चैट में जाके देखो, दिखा रखा है पहले से ही। हाँ अभी आप पहले देखते जाइए, ऑब्जर्व करिए जो मैं करवा रहा हूँ, अभी बिना पूरा अमाउंट वाला भी करके दिखाएंगे। अब देखिए अगला पॉइंट, एग्जाम्पल देखिए क्या कहता है सर। एग्जाम्पल कहता है कि हमारा 10 रुपए का शेयर है, दैट इज यहाँ पे 3 रुपए, 2 रुपए, 2 रुपए और 3 रुपए, ठीक है। अब राम।
ये भी दे दिया, ये कंपनी ने क्या करा, ये भी मांगा, ये भी मांगा, और ये वाला कंपनी ने नहीं मांगा, कंपनी ने नहीं मांगा। और राम ने क्या करा सर, ये पेमेंट कर दिया और ये पेमेंट कर दिया, राम यहाँ फेल हो गया। अब दोनों बातें बताइए कि कंपनी ने कितना मांगा है और दूसरा राम ने कितना पेमेंट किया है। अब मुझे बताओ, जब कंपनी ने फाइनल कॉल नहीं मांगा तो क्या हम एंट्री करेंगे share final call to equity share capital की? नहीं करेंगे, क्योंकि कंपनी ने मांगा ही नहीं। जब ये एंट्री नहीं करा होगा तो क्या share capital इसके नाम से क्रेडिट हुआ होगा? नहीं हुआ होगा। तो अब जो एंट्री बनने वाला है हमारा आगे, उसमें कैसे करेंगे sir? Equity share capital account debit. अब जो होगा ना वो 10 से नहीं मल्टीप्लाई होगा। मान लेते हैं इसके पास 200 शेयर अगेन है, तो 200 इंटू में ये, ये और ये, तो कितने हो गए 7, 1400। अब शेयर forfeiture में कोई बदलाव नहीं आएगा। शेयर forfeiture में कितने आ गए 5, तो यानी 200 इंटू में 5 दैट इज 1000, और to share calls in arrear लिख दो। यहाँ पे दो चीजें लिखी जाती है, लेकिन मैं कॉल्स इन एरियर लेके चल रहा हूँ क्योंकि मैं हर बार calls in arrear account open करता हूँ। कितने आ गए 400 रुपए। कैसे 400 आए? जो फेल हुआ, आगे का कोई रोल ही नहीं है। अभी क्वेश्चन आपने पूछा था कि सर क्या हर बार हम 10 से ही मल्टीप्लाई करेंगे? नहीं, कितना कॉल्ड अप है, कंपनी ने कितना मांगा है, वो चीजें देखना यहाँ पे जरूरी है, ना कि सीधा 10 से मल्टीप्लाई कर देना। क्लियर है दोनों पॉइंट में? दोनों में देख रहा हूँ आपके सामने है। यहाँ पे कंपनी ने सारे मांगे, ये लो लिख देता हूँ, कंपनी ने ये भी मांगा, ये भी मांगा, ये भी मांगा। इस वाले में कंपनी ने स्टॉप कर दिया मांग। साइलेंट होगा तो आप बताएगा ना कंपनी ने ये कॉल किया नहीं, ये बताएगा जरूर। हाँ, अगर कुछ नहीं बताया कि नहीं है तो फिर तो मांगा ही होगा, ठीक है ना। अगर नहीं मांगेगा तो होगा 600 400 400, ये कहां से कर दिया 600 400 400? विवेक कंपनी डिमांड 600 400 400, ओके, आपने मल्टीप्लाई करके पूरा बता दिया। पे 1000, यानी 600 400 400 करके पे 1000, ठीक है। क्वेश्चन देखें एक, आपके सामने एक क्वेश्चन है, आपके बुक का ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 12, जे आर मोंगा बुक है, क्वेश्चन नंबर 12 है। अब इसको हम एक बार देख लेते हैं कैसे किया जाए। कहता है कि कार्तिका लिमिटेड फोरफिटेड 450 शेयर 10 रुपए का एक है, यानी जो आपका कृतिका जो के के पास शेयर है वो दैट इज कितने शेयर है, 450, 10 रुपीस का ईच शेयर है।
Which share holder has paid only two, यानी अगर मैं लाइन बनाऊं तो व्हाटएवर रहा होगा शेयर होल्डर ने टू रुपीस हमें पेड कर दिया। Application but fail to pay three on allotment, इसका मतलब खुद बता रहा है कि अलॉटमेंट पे कितना होगा, तीन, जिसको इसने नहीं दिया। And two calls equal amount, तो भैया बताइए दो कॉल्स कितने कितने के होंगे, यानी 2.5 के ये रहे होंगे और 2.5 के ये रहे होंगे, तभी तो सभी का टोटल मिला के 10 होगा। तो इसका मतलब इसने ये भी नहीं दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन खुद कह रहा है कि ये नहीं दिया गया है तो मतलब कंपनी ने मांगा होगा। Give the journal entry only forfeiture, अगर ओनली forfeiture का है तो जो एंट्री अभी हम सीख रहे थे सिर्फ वो करना है, और कहता क्वेश्चन की पूरी एंट्री कराओ तो हमें एप्लीकेशन वगैरह सारी करके दिखानी पड़ती, ठीक है। अब बताइए, आप करके दिखाइए, पांच मिनट आपको देते हैं, इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी जल्दी करके दिखाओ आप। सर मैंने न्यू ज्वाइन किया, जितने बच्चों ने न्यू ज्वाइन किया है उनको basics class, first class, second class देखनी पड़ेगी, और जल्दी जल्दी देखिए क्योंकि आपके पास तो पूरा टाइम होता है, तीन चार घंटे की ही क्लास होगी, फिर आपको आगे कंटिन्यू समझ में आएगा। इस क्लास का टाइमिंग भी बढ़ाऊंगा और थोड़ा फास्ट भी मैं लेके चलूंगा धीरे धीरे, बट मान के चलो आज हो गई हमारे पास ग्यारह बारह तारीख है ना, कितनी तारीख है आज, बारह तारीख है, तो अगली क्लास से या तो मैं जो भी शेड्यूल होगा उसके हिसाब से मैं फिर, आ, थोड़ा सा टाइम बढ़ाऊंगा इसका। बच्चों का जवाब आया है सर इक्विटी शेयर पैंतालीस सौ, नौ सौ और छत्तीस सौ, तेरह पचास, ग्यारह पच्चीस, ग्यारह पच्चीस। विवेक आप ये क्या ऐड करके भेजते हो पता नहीं चलता मुझे। हो गया, करें इसका सॉल्यूशन। सर सबसे पहले करो equity share capital, account debit कर दो, ठीक है सर। इसके बाद करो to share forfeiture, to share forfeiture, उसके बाद एंट्री आएगा calls in, calls in arrear. अब कंपनी ने तो फिलहाल पूरे ही मांगे हैं, तो दैट इज 450 और मल्टीप्लाई बाय 10 होना चाहिए, जो कि हमारा निकल के आता है 4500। अब शेयर forfeiture की बात करें तो जितना इसने दिया तो दिया ही इसने कितना, सिर्फ दो रुपए, तो दैट इज 450 इंटू में दो कितने हो गए 900। कॉल्स इन एरियर की बात करें तो ये भी नहीं दिया, ये भी नहीं दिया, ये भी नहीं, सभी को जोड़ दीजिए तो आठ रुपए हो गए, तो 450 इंटू में आठ तो 32 और चार छत्तीस सौ, तो ये एंट्री हमारा करेक्ट एंट्री है इस क्वेश्चन का, ठीक है, क्लियर है।